नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 9 June 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है रविवार का है, क्रोधिनाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, ग्रीष्म ऋतु है, ज्येष्ठ महीने के शुक्ल पक्ष की तीसरी तिथि है, नक्षत्र पुनर्वसु है, योग वृत्ति है। दिन का जो करण है वह ग्रह है और जो रात का करण है वह वनी है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर उनचास मिनट से लेकर पाँच बजकर तीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर दो मिनट से लेकर बारह बजकर पचास मिनट तक का होगा। कुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। इसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा शाम पाँच बजकर तीस मिनट से लेकर सात बजकर बारह मिनट तक और यमगंड काल दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट से लेकर दो बजकर सात मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा मिथुन राशि में भ्रमण करेगा। दोपहर दो बजकर सात मिनट के बाद यह चंद्रमा कर्क राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा नेपच्यून के साथ लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार हर्षल के साथ भी यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आज के दिन रवि और शनि का केंद्र योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर दो बजकर सात मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा नेपच्यून के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है, हर्षल के साथ लाभ योग करने जा रहा है, उसी प्रकार मंगल के साथ केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज के दिन रवि और शनि का भी केंद्र योग होने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। जो भी महत्वपूर्ण काम है दोपहर के पहले अगर आप करते हो तो वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। दोपहर के बाद के जो समय है उसमें घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है या तकरार थोड़ी बढ़ भी सकती है, तो थोड़ा सा ध्यान देना। दोपहर तक का जो समय है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर दो बजकर सात मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा। यह यह चंद्रमा हर्षल के साथ लाभ योग करने जा रहा है, नेपच्यून के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है, मंगल के साथ दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आज के दिन रवि और शनि का केंद्र योग भी होने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। महत्वपूर्ण काम है जो कि आपके फाइनेंस से रिलेटेड है। दोपहर के पहले अगर आप करते हो तो वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। दोपहर के बाद के जो समय है उसमें घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, लेकिन आपके काम पूरे होने में कठिनाइयाँ आ सकती है। स्ट्रेस थोड़ा बढ़ सकता है। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम बिल्कुल भी नहीं करना। आपके जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर दो बजकर सात मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा नेपच्यून के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है, हर्षल के साथ लाभ योग करने जा रहा है, मंगल के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आज के दिन रवि और शनि का केंद्र योग भी होने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके जो भी आपके महत्वपूर्ण काम है दोपहर के पहले अगर आप करते हो तो वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। हालांकि दोपहर के बाद का जो समय है उसमें फाइनेंस से रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम बिल्कुल भी नहीं करना। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेसफुल हो सकते हैं। स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार का महत्वपूर्ण काम, कमिटमेंट, प्रॉमिसेस वाली बातें बिल्कुल भी नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर दो बजकर सात मिनट के बाद यह चंद्रमा आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा हर्षल के साथ लाभ योग करने जा रहा है, नेपच्यून के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है, मंगल के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आज आज के दिन आपके लाभ भाव में स्थित रवि के साथ आपके अष्टम भाव पर जो शनि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आपको स्वयं के भावनाओं के ऊपर कंट्रोल करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं। आने वाले दो से तीन दिनों में आपको आपके स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय जो कि आपके फाइनेंस से रिलेटेड है बिल्कुल भी नहीं लेना। दिन आपके लिए मिला-जुला साबित होगा। इसके बाद जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर दो बजकर सात मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। आपके दशम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। भाग्य भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और अष्टम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित रवि के साथ आपके षष्ठ सप्तम भाव का जो शनि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। दोपहर के पहले आपके जो महत्वपूर्ण काम है वो अब निपटा के लेंगे तो काफ़ी अच्छा होगा। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें स्ट्रेस, टेंशन, फ्रस्ट्रेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकता है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम दोपहर के बाद बिल्कुल भी नहीं करना, ध्यान दीजिए। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है।
इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर दो बजकर सात मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा। आपके अष्टम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। भाग्य भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके अष्टम भाव में स्थित मंगल और आपके सप्तम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण काम दोपहर के पहले अगर आप करते हो तो वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। दोपहर के बाद का समय है उसमें फाइनेंस से रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम बिल्कुल भी नहीं करना। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। हालांकि अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो रिले, जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर दो बजकर सात मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा। आपके अष्टम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। सप्तम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके षष्ठ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। दोपहर तक का जो समय है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है।
Oh, well, so I thought I'm a foot
इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर दो बजकर सात मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा। आपके सप्तम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है और आपके षष्ठ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके दोपहर के बाद का समय है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं, कुछ अच्छे अंतःप्रेरणा आ सकती है, भविष्य को लेकर कुछ महत्वपूर्ण निर्णय भी लिए जा सकते हैं। दिन आपके लिए दोपहर के बाद का जो है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर दो बजकर सात मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। आपके षष्ठ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके चतुर्थ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। दोपहर तक का जो समय है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य से रिलेटेड परेशानियां दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर दो बजकर सात मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा। आपके पंचम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। चतुर्थ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके तृतीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके दोपहर तक का जो समय है उसमें थोड़ा सा स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। उसी प्रकार घर के जो लोग हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम आ सकते हैं। हालांकि दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपको कुछ अच्छे इंट्यूशंस आ सकते हैं। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ आपकी हारमोनी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर दो बजकर सात मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा। आपके चतुर्थ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तृतीय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके द्वितीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित शनि के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो रवि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। दोपहर तक का जो समय है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय दोपहर के बाद बिल्कुल भी नहीं लेना। हालांकि आने वाले दो से तीन दिनों में आपके घर के जो पुरुष वर्ग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। ये तकरार काफ़ी बढ़ सकती है, खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आने वाले दो से तीन दिनों में काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकते हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दोपहर दो बजकर सात मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। आपके तृतीय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। द्वितीय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आप ही के राशि में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके तृतीय भाव में स्थित शनि रवि के साथ आपके व्यय भाव का जो शनि है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके दोपहर के बाद का जो समय है उसमें अगर आप किसी के रिलेशनशिप में उनके साथ छोटी मोटी बातों पर लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। कुछ महत्वपूर्ण इंट्यूशंस भी आ सकते हैं, खास करके अगर आप धार्मिक या फिर आध्यात्मिक मार्ग में हो तो। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। किसी भी प्रकार की कमिटमेंट, प्रॉमिसेस वाली बातें आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं करना। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 9 जून 2024 का संपूर्ण राशिफल। आपको यह राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। धन्यवाद।